नमस्कार दोस्तों, आज नेपाल और भारत के बीच में इसेन गेम का मुकाबला था, हाला कि इस मुकाबले को नेपाल जीत नहीं सका। लेकिन फिर भी नेपाल ने तीन तीन वर्ड रेकॉर्ड बना दिये। जी हां आपने सही सुना मैच हारने के बावजूत तीन वर्ड रेकॉर्ड बना दिये क्यूंकि नेपाल ने जो प्रदर्शन भारत के खिलाफ किया वो एकदम गजब का था और इसलिए सब ही क्रिकेट लवर्स प्यार जरूर दिखा रहें नेपाल के क्रिकेट टीम के लिए क् प्रदर्शन ही कुछ ऐसा ही था मैच में रिजन यह था कि 203 रन के लक्ष का पीछा करते हुए नेपाल जिस तरीके से आगे बढ़ रहा था उससे मैच पूरी तरीके से दो तरफा ही लग रहा था एक समय पर ऐसा भी लग रहा था कि भारत के हाथ से मैच निकल जाएगा क् कि काफी क्लोज विन थी और इसलिए पूरे क्रिकेट जगत में इसकी तारी फोर ही है हालाकि इस क्रिकेट मैच की अमपाइरिंग पर भी कई सवाल उठ रहा है क्योंकि यहाँ पर कई सारे गलट डिसीजन भी दिये गए जिसको लेकर एक नाराज़ी भी दिखाई दे रही ह और हो यह भी सकता था कि अगर वो बैड डिसीजन नहीं दिये चाते तो नेपाल इस गेम को जीत भी चाता तो यहाँ पर गेम थोड़ा लग के साथ भी हुआ आपकी इस पर राइक है कॉमेंट बॉक्स में जरूर जरूर बताईएगा लेकिन इससे अलग हटके नेपाल की क टीम के खिलाफ सबसे जादा चक्के लगाए है आसता कि शीम यानि कि दम तो है नेपाल के खिलाडियों में और नेपाल इस मैच में भारत के खिलाफ 14 चक्के जड़े और यह वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया और इससे पहले यह रिकॉर्ड नीदर लैंड के पास था जिसमें 13 मेरा चक्के शामिल थे दूसरा रिकॉर्ड बना इंडिया के खिलाफ किसी भी आसोशीयेट टीम द्वारा सबसे जादा स्कोर का दूसरों दूसरों तीन लक्ष का पीछा करते हुए नेपाल ने 179 तन नौ विकेट के नुकसान 20 वरों में बनाये जो कि आस तक की का किसी भी एसोशीयेट टीम का भारत के खिलाफ सबसे बड़ा स्कोर था इससे पहले यह रिकॉर्ड 152 रन का हुआ करता था जो कि होंग कॉंग का था लेकिन अब यह नेपाल के नाम है वहीं इस मैच के जरिए तीसा रिकॉर्ड बना दीपेंदर सिंग एरी के नाम जिन्होंने बीना कोई चोका लगाए एशियन गेम में कुल 13 चक्के लगाए यो कि आस तक की का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है उन्होंने चार चक्के जड़े भारत के खिलाफ एक चक्का जड़ा मालदीव के खिलाफ साह साथ आज चक्के जड़े मंगोलिया के खिलाफ जिसके बाद यह कुल 13 हो गया और इस के साथ उनका रेकॉर्ड बन गया बिना किसी चोके के 13 चक्के लगाने का किसी भी टी-20 इंटरनेश्चनल्स में यह थे वो रिकॉर्डस के नेपाल ने अपने नाम किये और को ऐसी नेपाल ने तीन वर्ड रिकॉर्ड बनाए इस मैच को हारते हुए भी और पूरी दुन्या में नेपाली क्रिकेट टीम के सराहना हो रही है एशियन गेम्स में जैसा प्रदर्शन के नेपाल के बल्ले बाजों में और गेद बाजों में और उनके प्रदर्शन को देखके लगता है कि बहुत जल्द नेपाली क्रिकेट टीम काफी उभरने वाली है और क